Student next example will be spontaneous reaction when the following reaction half reactions are combined. हमने देखना है कि ये स्पॉन्टेनियस रिएक्शंस होती है या नहीं होती अगर ये दो हाफ रिएक्शंस कंबाइन करते हैं। फेरिक आयन किसमें कन्वर्ट हो रहा है? फेरस आयन में। एम एन ओ फोर किसमें कन्वर्ट हो रहा है? एम एन टू पॉजिटिव में। And what is the value of E naught cell. अब इसमें देखो किसकी रिडक्शन पोटेंशियल की वैल्यू हायर है, इसकी हायर है इट मीन्स इसका रिड्यूस होना चाहिए, इसकी लोअर इट मीन्स किसकी होनी, इसका रिडक्शन होना चाहिए और इसका क्या होना चाहिए? ऑक्सीडेशन होना चाहिए। ठीक है, the reduction potential of second half is more than that of first, it means the reduction किसमें होगी? सेकंड में होगी और फर्स्ट में क्या होगी? ऑक्सीडेशन होगी। And the reaction produce to this, तो इसमें लिखा हुआ है एफ ई टू पॉजिटिव किसमें कन्वर्ट हो रहे हैं? एफ ई थ्री में, और ये फाइव इलेक्ट्रॉन है, इट मीन्स इसको हम फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे। अगर कैथोड का हमने करना है तो कैथोड में से एनोड माइनस करेंगे, आंसर आएगा point seven two volt. The reaction will be spontaneous. ठीक है, इसमें अगर हम, हमने जैसे नेक्स्ट टाइम मैंने आपको बताया था, इसमें ई एम ऑफ द सेल ये कैसे कैलकुलेट किया हुआ है। तो फर्स्ट रिएक्शन इसमें क्या है, सबसे पहले इसको फाइव से क्यों मल्टीप्लाई किया ताकि नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन सेम किए जाएँ। तो फाइव फेरस आयन हो गए, M N O four eight H positive, ये फाइव इलेक्ट्रॉन और ये फाइव इलेक्ट्रॉन कैंसिल हो जाएँगे, तो हमारे पास ये चिन्ह बता। अगर रिएक्शन स्पॉन्टेनियस है तो कैथोड माइनस एथोड, अब इसकी वैल्यू क्या है कैथोड की वन पॉइंट फोर नाइन है और इसकी वैल्यू क्या है जीरो पॉइंट सेवन सेवन है, तो इन दोनों में से माइनस कर दिया, आंसर है पॉइंट सेवन टू वोल्ट। हाँ जी स्टूडेंट, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, in a simple electrochemical cell which is the, in the spont-, standard state, half cell reaction in the appreciated reduction potential. What is the cell reaction of the cell? इसमें इस वैल्यू दी है जीरो पॉइंट एट जीरो वोल्ट, इसमें दी है जीरो पॉइंट वन थ्री वोल्ट। तो इसमें यह है कि जो सिल्वर है इसकी हायर है तो इसकी क्या होनी चाहिए, रिडक्शन होनी चाहिए, और ये इसकी कम है इसकी क्या होनी चाहिए, ऑक्सीडेशन होनी चाहिए। ठीक है, तो यहाँ पर calculate the E M F of the cell. अब लिखो the reduction potential of two, हमें दो रिएक्शंस दी हुई है। लेड टू पॉजिटिव किसमें कन्वर्ट हो रहा है, लेड सॉलिड में, और सिल्वर किसमें कन्वर्ट हो रहा है, सिल्वर में। इस तरह रिडक्शन पोटेंशियल ऑफ जो सिल्वर है is more than that of the lead, therefore reduction will occur at the silver cathode, और ऑक्सीडेशन किसमें होगी, लेड इलेक्ट्रोड में। और हमारी रिएक्शन क्या होगी, इसमें देखो जो सिल्वर है, रिडक्शन का मतलब है जो सिल्वर है वो इलेक्ट्रॉन को लॉस करके किसमें कन्वर्ट हो जाएगी, दो सिल्वर दो इलेक्ट्रॉन को लॉस करके गेन सॉरी रिडक्शन में गेन होता है, गेन करके किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, सिल्वर सॉलिड में। यहाँ पे क्या होगा, reduction means gain of electron, और जो लेड है वो दो इलेक्ट्रॉन को लॉस करके किसमें कन्वर्ट हो जाएगी, इसमें। अगर हम दोनों को बैलेंस करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा two silver ion plus lead, यहाँ पे आ जाएगा silver solid plus lead two positive. और इसमें हमारी रिएक्शन क्या होगी, इसकी ऑक्सीडेशन हो रही है, लेड किसमें कन्वर्ट हो रहा है, लेड टू पॉजिटिव में, फिर साल्ट ब्रिज, और फिर जो सिल्वर आयन है वो किसमें रिड्यूस हो रहा है, सिल्वर में। ठीक है, अब इसकी रिडक्शन हो रही है सिल्वर की, हमारे पास ई नॉट सेल कैलकुलेट कर करने का क्या मेथड है, E cathode minus E anode. Cathode पे हमारी रिएक्शन क्या हो रही है, सिल्वर की। अब सिल्वर की वैल्यू क्या है, zero point eight zero minus anode पे हमारी कौन सी रिएक्शन हो रही है, लेड की। लेड की हमारी क्या है, zero point minus zero point one three volt. अगर हम इसको सॉल्व करेंगे तो हमारे पास आएगा zero point nine three volt. ठीक है, ये बात हमेशा याद रखना, जिसका हायर रिडक्शन पोटेंशियल है, जिसका हायर रिडक्शन पोटेंशियल है वो किस, वो क्या होना चाहिए, अंडरगो रिडक्शन जाना चाहिए, और जिसका लोअर रिडक्शन पोटेंशियल है वो किसमें जाना चाहिए, ऑक्सीडेशन में। तभी ये वो रिएक्शन फिजिबल है, तभी ये रिएक्शन कैरिड आउट है, अदरवाइज रिएक्शन कैरिड आउट नहीं है।